अगर आपको गर्मी और लोगों से जादा लगती है और हालत वे चैनी जैसी हो जाती है तो अपनी कुछ आदतों को बदल कर भी आप इस थिती को संभाल सकते हैं चले जानते हैं कैसे आप अपनी इन आदतों को संभाले नमबर एक तीखे बोजन से पूरी तरह दूर रहे हरी मिर्च, लाल मिर्च, लहसुन, अद्रक इन चीजों को कम से कम खाने में इस्तेमाल करें ये शरीर की अगनी को बढ़ाते हैं जिससे शरीर गर्म होता है जादा तेल मसाले से बना हुआ खाना आपके लिए बहुत ही नुकसान दे है इससे जादा गर्मी लगती है और पसीना भी जादा निकलता है क्योंकि ये हमारे शरीर के तापमान को बढ़ाने का काम करते हैं इसलिए आप इन भोजन से दूर रहें नमबर दो स्ट्रेस लेने से बचें स्ट्रेस लेने से भी हमारे शरी का का तापन बढ़ता है जिस वज़े से कुछ लोगों को ज़्यादा गर्मी लगती है ऐसे में हमारा blood circulation बहुत ज़्यादा हो जाता है इसलिए आप स्ट्रेस लेने से बचें नंबर 3 Salty food से परेज दोस्तों बहुत जादा नमक वाला खाना खाने से Body temperature बढ़ जाता है दरसल जिन foods में नमक की मात्रा अधिक होती है वे dehydration का कालर बनते हैं अधिक नमक वाली चीजे खाने से पानी की कमी होती रहती है जिस से BP हाई हो सकता है No.4 आम की तासीर दोस्तों आम की तासीर गरम होती है और अधिक गर्मी में गरम तासीर वाली चीजे खाने से Body को heat मिलती है इसके अधिक सेवन से शरीर का तापमान बढ़ जाता है बहतर है कि आप आम खाने से पहले एक पानी में एक दो घंटे के लिए उसको डुगो कर रख दें उसके बाद ही उसका सेवन करें No.5 ऐसे रखे Body को cool No.1 गर्मी में Body को cool रखने के लिए हरी सबचिया खाए No.2 बोडी को hydrate रखने के लिए परियाप्त मात्रा में पानी भीए No.3 सुबा 10 बजे से शाम 4 बजे के बीच बाहर निकलना अवोइड करें No.4 जितना हो सके लाइट फैब्रिक कपड़े पहने No.5 बाहर निकलते वक्त छाते या सन ग्लासिस का इस्तमाल जरूर करें No.6 उन फल और सब्जियों को खाएं जिससे पानी की कमी ना हो और उसमें पानिया दिखो तो दोस्तों यह थी मेरी आज की वीडियो उमीद करती हूं मेरी एजान करें आपको पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें फिर मिलूंगी एक न्यू वीडियो के साथ तब तक के लिए टेक कियर और बाबाई